नमस्कार दोस्तों, Redmi Note five Pro और Redmi Note four आ चुका है मार्केट में, तो उसके रिलेटेड में ये वीडियो है। तो Redmi Note five Pro को हम कंपेयर करने वाले हैं Redmi Note four के साथ में। तो आइए देखते हैं, अगर आप इसमें कंफ्यूजिंग है कि Redmi Note four लें या फिर Redmi Note five या Note Pro लें, तो आपके दिमाग में यदि कोई कंफ्यूजन है तो ये वीडियो के थ्रू मैं आपको बता देना चाहूँगा सारी चीज़ों की डिटेल्स। इसमें हमने कंपेरिजन किए हैं Note four के साथ में Redmi Note five Pro को, और इसमें हम देखेंगे पैरामीटर्स के आधार पर कि कौन कौन सी चीज़ें अच्छी हैं और कौन सी चीज़ें आपको लेनी चाहिए, किस आधार पे लेनी चाहिए, आपकी ज़रूरतें क्या हैं। तो तो वीडियो के एंड में हम डिसाइड करेंगे कौन सा मोबाइल सबसे बेस्ट होगा अलग अलग कैटेगरीज के हिसाब से। तो चलिए हम जानते हैं। आप देख सकते हैं रेड कलर का पैरामीटर्स, हम पैरामीटर्स के आधार पर Redmi Note four को इस साइड पे जांचेंगे, Redmi Note five Pro जो है इस साइड पे जांचेंगे। दोनों में कलर की डिफरेंसेस जो है मैं बता दूँ, ये ब्लू कलर वाले सारे पैरामीटर्स हैं, इनके आधार पर जांचेंगे। और ये जो ग्रीन कलर्स के जो दिख रहे हैं वो एड, वो उसके मतलब एडवांटेज है, वो ज़्यादा बेहतर है, ना केवल जो वाइट वाले में रह गए हैं वो कहीं कहीं पे उन्होंने रेड कलर भी किया है, वो उसके डिसएडवांटेज है। तो चलिए जानते हैं Redmi Note four जो कि आपको बता दूँ भारतीय बाज़ारों में जो मिल रहा है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में तीन जी बी वाला वर्जन और दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में चार जी बी वाला वर्जन। और उसी तरह पे Redmi Note five Pro जो है वो तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये से चालू होता है। तो चलिए डिटेल्स में जानते हैं। स्क्रीन के बारे में पहले बात करेंगे तो Redmi Note five की स्क्रीन साढ़े पाँच इंच की है, जिसकी one zero eight zero into nineteen twenty की रिजोल्यूशन है, चार सौ निट्स की ब्राइटनेस है, चार सौ तीन का पी पी आई है, सोलह एक सिक्सटीन टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो। पहले इसको कोई ध्यान नहीं देता था, लेकिन अब जो एटीन टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो जैसे आया है Note five Pro में, जिसको हम फुल एच डी या फुल you display भी कहते हैं, उसके वजह से थोड़ा इसकी परिभाषा ही चेंज हो गई है स्क्रीन की। Two point five D curve glass दोनों में था, इसमें गोरिल्ला ग्लास के प्रोटेक्शंस भी आते हैं। अब देखते हैं Note five में जो है स्क्रीन, ये एटीन टू नाइन के एस्पेक्ट रेशियो होने की वजह से साइज़ फ़ोन का सिमिलर है, लेकिन स्क्रीन की साइज़ जो है साढ़े पाँच से five point nine nine inch हो चुकी है और रिजोल्यूशन चेंज हो गया one zero eight zero into twenty sixty, यानी ये जो होगा उसका दो गुना होगा। जैसे कि ये नौ है तो ये अठारह है, तो ये रेशियो डिसाइड करता है इसकी रिजोल्यूशन साइजेस। और फोर फिफ्टी निट्स का ब्राइटनेस <coughs> आ गया, जिसकी वजह से आप अन्य धूप में वगैरह में सारी कंडीशंस में रीड आउट कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे और भी रीडेबल फीचर्स दिए गए। दोनों की बिल्ड जो है मेटल बॉडी पे बनी है, तो दिक्कत नहीं होगी आपको फ़ोन में, हल्का है फुल्का है। कलर्स के मामले में मुझे काफ़ी पसंद आया है। कलर्स में ब्लैक, गोल्ड, रोज़ गोल्ड और इस तरह से दिया गया है और ब्लू दिया गया है। एक नया कलर्स मैं आपको दिखा देना चाहूँगा, ब्लू कलर किस तरह से दिखाई देता है, यदि इस फ्रेम में आप देख सके तो ये ब्लू कलर्स में इस तरह से अवेलेबल है, यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन ब्लू कलर एक आया है, काफ़ी शानदार कलर्स है।
ये ये जो कलर है ये ब्लू, लेक ब्लू इसको कहा गया है, काफ़ी सुंदर कलर से नया उभर के आया है। तो इसके बारे में क्या बात कहने, बहुत बढ़िया कलर्स है। और मेमोरी के डिपार्टमेंट में आपको बहुत सारी चेंजेस मिलेंगी। दो जी बी से चालू होता था Redmi Note four वाला, तीन जी बी और चार जी बी के साथ में आता था ऐसे ऐसे, जो कि बत्तीस सौ चौंसठ जी बी की रैम वेरिएंट में था, रोम वेरिएंट में था। अब उसको जो है बढ़ा के रैम बढ़ा दिया गया है, चार के बदले अब छः जी बी कर दिया गया है और इंटरनल मेमोरी वही रखी गई है और एडिशनल एस डी कार्ड के थ्रू आप एक सौ अट्ठाईस बढ़ा सकते हैं, जो कि पुराने में भी था। No dedicated S D card slot, कोई डेडिकेटेड स्लॉट नहीं दिया, यानी कि आपको दो सिम लगाइए या तो एक सिम एक एस डी कार्ड अगर कॉम्प्रोमाइज़ करके लगा सकते हैं। तो इस तरह से है। तो आप देखा जाए तो ये छः जी बी वाला एक वर्जन एडअप किया गया है, जिसकी वजह से इसकी प्राइस भी बढ़ जाती है। आपके हम दिखाएंगे आपको, तो इसका एडवांटेज है। कैमरे के बारे में बात किया जाए तो कैमरे में काफ़ी ध्यान दिया कंपनी ने, क्योंकि पिछले वाले कैमरे में थोड़ा सी दिक्कत आ रही थी। तो अब बारह मेगापिक्सल का कैमरा कर दिया गया है रियर वाला, जो कि टू पॉइंट टू का अपर्चर के साथ में। पहले वाला तेरह एम पी का था, लेकिन उसका रेजोल्यूशन ज़्यादा हो गया, लेकिन उसकी क्लियरिटीज़ जो है इस समय सोनी के sensor I M X three seven six का सेंसर लगा दिया, वो भी one point two five micron pixel size. पहले वाला जो था one point one two micron pixel size था, फेस डिटेक्शन ऑटो फोकस था। और इसके साथ में एक एडिशनल कैमरा और, यानी पीछे dual camera आ गया है, फाइव मेगापिक्सल का भी एक कैमरा लगा दिया है जो one point one two micron पे काम करने वाला है। Electronic image stabilization, L E D flash वगैरह के साथ में दिया गया, तो कैमरा काफ़ी ज़ोरदार दिया गया है रियर वाला। पहले सिंगल था, अब डबल कैमरा हो गया है। फ्रंट कैमरे में काफ़ी बढ़िया काम किया गया है। बीस मेगापिक्सल का सेल्फी एल ई डी लाइट के साथ में आता है, जो मूनलाइट फ्लैश की तरह काम करेगा। पुराने वाले में कोई एल ई डी लाइट नहीं थी और पाँच मेगापिक्सल का कैमरा था, तो ब्यूटीफाई सेल्फी में भी काम बहुत बढ़िया किया गया है। वीडियो रिकॉर्डिंग हालात दोनों में वन जीरो एट जीरो है, फोर के की कोई यहाँ पे जानकारी कंपनी ने नहीं दी गई है और इससे कोई फैसिलिटीज़ नहीं। प्रोसेसर में काफ़ी बदलाव किया गया है, जो सिक्स ट्वेंटी फाइव बहुत धूम मचा रहा था प्रोसेसर, अब उसके अंदर रख दिया छः सौ छत्तीस, जो पहली बार वर्ल्ड में किसी कंपनी ने लॉन्च किया है। और एड्रीनो पाँच सौ नौ का है, जो कि आपको गेम खेलने में काफ़ी मज़ा आने वाला है। बैटरी में थोड़ा सा सौ एम एच की ढिलवाई की गई है, लेकिन मेरे हिसाब से ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसमें वज़न का बहुत ड्रास्टिक चेंज हो गया। आप देख सकते हैं पिछला काफ़ी वज़नदार बैटरी होने के बाद ही वन सिक्सटी फाइव ग्राम था, लेकिन अभी इस बैटरी उतनी ही रखी है, सिमिलर्स रखी है, लेकिन फिर भी देखा जाए तो वज़न उसका काफ़ी बढ़ गया है। हो सकता है स्क्रीन का जो रेजोल्यूशन बढ़ गया है एटीन नाइन, उसके वजह से हो सकता है इसकी लेंथ बढ़ चुकी है, ग्लास वगैरह की वज़न ज़्यादा हो गया है। चार्जिंग आपको सिमिलर मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। पहला सिम फोर जी चलेगा तो दूसरा सिम थ्री जी चलेगा, दोनों सिम फोर जी चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। जियो के सिम यूज़र के लिए काफ़ी बढ़िया है। सेंसर्स के मामले आपको सारे सेंसर्स मिल जाएगा, gyroscope, hall sensor, infrared, proximity, gravity, light sensor, electronic stabilization, सारी चीज़ें। फिंगरप्रिंट सेंसर पीछे साइड में दिया गया है। कनेक्टिविटी के मामले में देखा जाए तो ब्लूटूथ फोर पॉइंट जीरो से अब बढ़ा के फाइव पॉइंट जीरो कर दिया गया है। टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ जो था सिंगल बैंड, अब dual band five gigahertz WiFi भी सपोर्ट करेगा, यानी ज़्यादा मजबूत सिग्नल्स आपको मिलेंगे। प्राइस में आपको देखा जाए तो Redmi Note four काफ़ी बढ़िया है। इसको तीन जी बी बत्तीस जी बी वाला वेरिएंट जो है आपको मिलेगा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, और चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वर्जन मिलेगा दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। उसका उल्टा जो है ये तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये चार जी बी चौंसठ जी बी वाला, और छः जी बी चौंसठ जी बी वाला सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो काफ़ी एक्सपेंसिव मुझे लगता है, थोड़ा सा बजट हाई है, लेकिन चीज़ें ही बहुत ज़्यादा है, तो लेने वाले ले सकते हैं।
Redmi Note four available है लेकिन और ये बाईस तारीख से आपको मिलेगा, तो इसके लिए आपको वेटिंग काफ़ी करनी पड़ेगी फ्लिपकार्ट एम आई या एम आई स्टोर से लेने के लिए। एक्स्ट्रा फीचर्स में आपको सिमिलर रीडिंग मोड वगैरह दिया जाएगा। इन the box आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। एडिशनल कंपनी ने क्या अल्ट्रा स्लिम केस मिलने वाला, मुझे काफ़ी पसंद आया ये चीज़ इन्होंने दी ताकि बाहर से लेने की कोई ज़रूरत नहीं। तो इस तरह Redmi Note five Pro के जो है सात पॉइंट हो जाते हैं प्लस, और Redmi Note four के हो जाते हैं थ्री पॉइंट। तो Redmi Note four three point पे किस हिसाब से आप ले सकते हैं, आप देख सकते हैं जो जो ग्रीन है। बैटरी बैटरी में ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा, फिर भी आपको बैटरी अच्छी चाहिए, वज़न उसका कम चाहिए, और सबसे मेन बात यदि आपके प्राइस जो है प्राइस आपको कम चाहिए तो बहुत बढ़िया बात होगी। और आपको तुरंत फ़ोन चाहिए तो आपको Redmi Note four लेना चाहिए। मुझे नहीं लग रहा है कि कुछ ज़्यादा ही ड्रास्टिक चेंज किया, जो एकदम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ चलना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट है, क्योंकि दोनों में android ओरियो नहीं दिया गया है, android नॉगट पे ही चलते हैं दोनों। हालांकि M I U I nine दोनों में अपग्रेड हो गया है। तो देखा जाए तो ऑपरेटिंग सिस्टम सिमिलर है। तो यदि आपके पास पैसे की दिक्कत है, आप चाहते हैं अच्छा फ़ोन ले, तो Redmi Note four अभी भी बहुत बढ़िया सेल हो रहा है मार्केट में, आप उसको ले सकते हैं। मेरे हिसाब से प्रोसेसर वगैरह काफ़ी बढ़िया है। लेकिन आप एकदम एडवांस, बड़ी screen, full display, selfie camera better, memory अच्छी, प्रोसेसर अच्छा चाहते हो तो आप इसमें ज़रूर ले सकते हैं। लेकिन इनके पास पैसा नहीं है या फिर जल्दी लेना चाहते हो तो Note four ले सकते हैं। सेवन प्लस पॉइंट जो है इसमें बता दूँ क्या क्या है। स्क्रीन फुल एच डी की मिल जाएगी, चार जी बी चौंसठ के साथ में छः जी बी चौंसठ का भी ऑप्शन आ गया है। बैक का dual camera आ गया है, फ्रंट का ट्वेंटी मेगापिक्सल सेल्फी आ गई है। प्रोसेसर ज़बरदस्त है, वर्ल्ड में पहली बार इस्तेमाल किया गया स्नैपड्रैगन छः सौ छत्तीस है। आपको Bluetooth five point zero five gigahertz का प्रोसेसर और स्लिम केस चाहते हैं तो आप Redmi Note five Pro अवश्य ले सकते हैं। तो जिसको पैसे का प्रॉब्लम नहीं है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ जाना चाहता है, Redmi Note five अवश्य ले। जिसको लेना ही है फ़ोन लेकिन उनके पास पैसे की कमी है तो Redmi Note four बहुत अच्छा ऑप्शन है। आज के दिमाग आज के दिन में भी इस फ़ोन से बेटर ऑप्शन मुझे लगता है अगर आपके प्राइस कंस्ट्रेंट के प्रॉब्लम है। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। Bhaiyaji Technical देखने के धन्यवाद। इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.